आज का वीडियो हम शुरू करते हैं एक क्वेश्चन से कि हमारे ग्रेट ग्रैंड पेरेंट्स या हमारे जो दादा परदादा थे वो कौन से स्नेह या fat का सेवन करते थे। तो हम में से बहुतों का आंसर होगा कि वो घी का सेवन करते थे। जी हाँ, जो घी है वो स्नेह में उत्तम बताई गई है। जो सबसे बेस्ट fat है जो हमें सेवन करनी चाहिए वो घी है। नमस्कार, Ayurveda Free Health Insurance में आप सभी का स्वागत है। अब सभी स्नेहों में घी को सर्वश्रेष्ठ या उत्तम क्यों कहा गया है? एक तो मैंने आपको बताया कि जितने भी स्नेह fats होते हैं वो पचने में भारी होते हैं, गुरु होते हैं, देर से पचते हैं। उनमें जो घी होता है वो सबसे आसानी से पचता है, पचने में हल्का होता है, क्योंकि वो अग्नि के संस्कार से बनता है, अग्नि के योग से बनता है। इसके अलावा घी के लिए कहा गया है संस्कारस्य अनुवर्तनम, यानी कि संस्कार का अनुवर्तन करता है। जिस भी द्रव्य के साथ उसको काम में लिया जाता है, यानी कि वो अपने गुणों को रखते हुए दूसरे के गुणों को अपने में धारण कर लेता है, इसीलिए जो घृत है उसे सर्वश्रेष्ठ कहा गया है। घी जो है धी, धृति, स्मृति तीनों के लिए बहुत उत्तम बताया गया है। धी यानी कि लर्निंग, धृति यानी कि मेमोरी और स्मृति यानी उसको रिकॉल करना। ये तीन एस्पेक्ट्स हैं हमारे मेंटल फंक्शनिंग के, इन तीनों को घी बहुत अच्छा करता है। घी जो है उसे मेध्य रसायन कहा गया है, यानी कि जितने भी मेंटल फंक्शनिंग है उनके लिए बहुत अच्छा कहा गया है। हार्मोन का बैलेंस करने में हेल्प करता है, मेमोरी और मोटर स्किल्स को बनाए रखता है, ब्रेन डिसऑर्डर्स को प्रिवेंट करता है। कुल मिला के जो घी है उसे nectar of the brain कहा गया है। बच्चे, बूढ़े सभी के लिए घी जो है वो अमृत के समान कार्य करता है। हमारे इंडियन कल्चर में तो है भी, जब हम बच्चे को फूड शुरू करते हैं तब घी उसके साथ दिया जा सकता है। तो आप समझ सकते हैं कि घी कितना सेफ है। अगर हमारे कल्चर में ऐसा है कि हम छोटे बच्चे को जब पहला खाना देते हैं उसके साथ हम घी का सेवन कराते हैं। अग्नि को बढ़ाने में हेल्प करता है, आयु, बल इनको बढ़ाता है, ओज हमारी जो इम्यूनिटी पावर है उसको बढ़ाने में बहुत अच्छा योगदान रहता है। घी जो है वो शुक्र धातु को बढ़ाने में बहुत अच्छा रहता है। जैसा मैंने आपको बताया कि जो fat है वो इम्पोर्टेंट है हार्मोन्स के लिए, स्पेशली स्टेरॉइड हार्मोन या जो सेक्स हार्मोन्स हैं उनके लिए घी बहुत अच्छा कार्य करता है, वो नीड है उनके निर्माण के लिए। आंखों के लिए घी का प्रयोग बहुत अच्छा बताया गया है। वात पित्त के शमन के लिए घी बहुत अच्छा बताया गया है। इसके अलावा विषजन्य विकार कहा गया है। इसका मतलब है अगर हम अपने डेली के भोजन में दो से तीन चम्मच अगर घी का सेवन करते हैं तो जो भी विष यानी कि जितने भी पेस्टिसाइड्स या जो फूड में केमिकल्स आते हैं, कहीं ना कहीं ये जो घी है वो हमारे बॉडी को इन सब के इफेक्ट से प्रोटेक्ट कर सकता है। मानसिक विकार बताए गए हैं, उन्माद, अपस्मार, इनमें घी का बहुत अच्छा रोल है, यानी कि एक मेंटल जो हेल्थ है उसके लिए घी अति रूप से आवश्यक है, क्योंकि हमारे ब्रेन के निर्माण के लिए कोलेस्ट्रॉल जो एक प्रकार की fat है वो इम्पोर्टेंट है और घी वो हमें सब प्रोवाइड करता है।
घी में सभी आवश्यक फैटी एसिड्स, और यदि आप शुद्ध घी का सेवन करते हैं तो सारे जो फैट सोल्यूबल विटामिन है ए, डी, ई, के, इनकी भी पूर्ति हो जाती है। जीर्ण ज्वर यानी कि जो ज्वर सात दिन से अधिक दिन तक रहता है उसमें घी का प्रयोग बहुत अच्छा बताया गया है, क्योंकि मैंने बताया घी जो है वो अग्नि को प्रदीप्त करता है, जिसकी वजह से अग्नि को प्रदीप्त करके वो बाकी धातुओं को पोषित करता है। जैसे क्षय यानी राजक्षमा या जो ट्यूबरकुलोसिस है उसमें एकदम से वेट लॉस हो जाता है, पेशेंट खा नहीं पाता है, तो उसमें बल की वृद्धि के लिए तभी होगी जब उसकी अग्नि बढ़ेगी, उसके लिए घी का सेवन बहुत अच्छा बताया गया है। घी है वो हमारी कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ को है बनाए रखता है, क्योंकि आपने सुना होगा एचडीएल और एलडीएल, जो एलडीएल कोलेस्ट्रॉल है वो हमारे लिए बैड कोलेस्ट्रॉल है और जो एचडीएल हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन जो कोलेस्ट्रॉल है वो हमारे लिए अच्छा है। और जब हम घी का सेवन करते हैं तो वो एचडीएल को बढ़ाता है, इसलिए हमारे कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा बताया गया है। तो घी जो है वो इतने सारे कार्य करता है। अगर मैं शॉर्ट में कहना चाहूँ, सहस्त्र वीर्यम विधिभिर्घृतम कर्म सहस्रकृत, कहने का मतलब है विभिन्न द्रव्यों से संस्कारित करने पर इसमें हजार गुनी शक्ति आ जाती है और ये घी हजारों कार्य करने वाला हो जाता है। जैसे आपने मेडिकेटेड घी सुने हैं तो वो अलग-अलग औषधियों के प्रयोग से अगर हम घी को संस्कारित करते हैं तो अलग-अलग रोगों में अलग-अलग कार्य करने में सक्षम होते हैं। अब जब भी हम आयुर्वेद में उत्तम घी की बात करते हैं तो विशेष रूप से हम गोघृत की बात करते हैं, परंतु अगर अवेलेबल नहीं है तब भी जो घृत है उसमें ये सारी क्वालिटी रहती हैं, तो आप घृत का सेवन जरूर करें। अब घृत की कितनी मात्रा का सेवन करें, तो जैसा मैंने बताया फैट को कभी भी एक्सिड में नहीं सेवन करना, अत्यधिक मात्रा में नहीं सेवन करना है। तो विशेष रूप से अगर आप दिन में दो से तीन चम्मच या पंद्रह से बीस एम एल घी का सेवन करते हैं वो आपके लिए बहुत अच्छा रहता है। अब जो घी है वो भी एक सैचुरेटेड फैट है, जबकि कहा गया है कि सारी सैचुरेटेड फैट जो है वो हार्मफुल है, पर सैचुरेटेड फैट देखिए जो होती हैं वो हीट और लाइट पर स्टेबल रहती हैं। तो जो घी है वो बेस्ट फैट है कुकिंग के लिए। यदि आप अफोर्ड कर सकते हैं तो घी जो है वो बेस्ट है कुकिंग के लिए, क्योंकि जब हम इसको हाई टेम्परेचर पे गर्म करते हैं तो ये अपनी जो नेचुरल स्टेट है, जो उसकी फॉर्म है, उसको चेंज नहीं करता है। इसकी जो फॉर्म है वो डिसइंटीग्रेट नहीं होती है, जिसकी वजह से वो हमारी बॉडी के लिए बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं होता है। तो ये बहुत बेस्ट चीज़ है कि इसमें कुकिंग कर सकें। बट घी में कुकिंग करना चूँकि कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है तो कोई नहीं, हम कुकिंग के लिए नहीं, लेकिन डेली लाइफ में हमको 15 से 20 एम एल घी सम्मिलित करना चाहिए। और एक एग्जांपल देखिए, वेस्टर्न कंट्रीज में अल्जाइमर्स जो डेमेंशिया या जो एक एज के होते होते लोगों में मेमोरी लॉस होता है वो इंडिया में बहुत नहीं मिलता है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारे ट्रेडिशन में हम घी का सेवन जरूर करते हैं। और ये जो घी है ये मेंटल हेल्थ के लिए अमृत है, जैसे मैंने आपको बताया कि this is the nectar of the brain. आज हमने बेस्ट फैट जो है घी के बारे में बात करी है, क्यों ये बेस्ट है, कितनी मात्रा में लेनी चाहिए, इसे हमें हमारी डाइट में सम्मिलित करना ही चाहिए।
नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे तेल की, कौन सा कुकिंग ऑयल हमारे लिए बेस्ट रहेगा। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एंड तब तक के लिए take good care of yourself because health is wealth.